पूर्णिया के डगरुआ में आज सुबह दर्दनाक सड़क हादसा हो गया, जहां स्कूली छात्राओं से भरी ऑटो और तेज रफ्तार ट्रक में भीषण टक्कर हो गई। इस भीषण सड़क हादसे में एक छात्रा की मौके पर ही जान चली गई, जबकि आधा दर्जन से अधिक घायल हैं। मृतका की पहचान डगरुआ के टेगरा पंचायत के अलमा गांव निवासी मोजिबुर रहमान की पुत्री मेहर प्रवीण के रूप में हुई, जबकि घायलों में रानी कुमारी, लखी, नूरी, सानिया, सपना व दो अन्य छात्रा और ऑटो चालक भी शामिल हैं। सभी को आनन फानन में राजकीय मेडिकल कॉलेज पूर्णिया में भर्ती कराया गया। वहीं इस घटना से आक्रोशित लोगों ने सड़क जाम कर जमकर बवाल काटा। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि अलमा गांव से आज आठ बच्ची ऑटो में सवार होकर पढ़ने के लिए लसनपुर हाई स्कूल जा रही थी।
एग्जाम फॉर्म भरने के लिए लसनपुर हाई स्कूल जा रही थी। तो इन लोगों को हम लोग टोटो से जैसे ही गांव में बैठाए वैसे ही मतलब एचपी पेट्रोल पंप के पास पहुंचा और रोड क्रॉस करने लगे। तो जैसे ही ये सब टोटो लेकर आगे गया, पीछे से आकर ट्रक मतलब धक्का मार दिया। और जिसपे लगभग आठ लड़की थी, आठ में दो बहुत सीरियस थी, जिसकी एक डेथ हो चुकी है और दूसरा अभी बहुत सीरियस है, उसकी उसकी भी कोई गारंटी नहीं। छह लड़की अभी लगभग सही है, एक देखकर तो बेहोश हो गई थी।
गाड़ी जैसे हम एन से जा रहे थे देख रहे थे कि वहाँ सब बच्चा सोया हुआ था। हम देखें देखते हैं तो मेरा गांव का ही लड़की सब। गाड़ी लगा के सबको फिर उठाए ये पेट्रोल पंप फरकिया। अलमा से लखनपुर स्कूल आ रहा था। नए पढ़ने पढ़ाई करने के लिए।
उसी क्रम में फरकिया बांध पुल पेट्रोल पंप के समीप तेज रफ्तार ट्रक ने ऑटो में जोरदार टक्कर मार दी। ठोकर लगने से ऑटो के परकच्चे उड़ गए। इस हादसे के बाद ट्रक ड्राइवर गाड़ी छोड़कर फरार हो गया। वहीं घटना से आक्रोशित लोगों ने सड़क जाम कर खूब बवाल काटा। घटना की सूचना मिलते ही स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंची और आक्रोशित लोगों को समझा बुझाकर शांत करने की कोशिश की। Darsh News के लिए पूर्णिया से अमित कुमार की रिपोर्ट।